दोस्तो आज की तारिख में 15-20,000 की रेंग में इतने धमाकेदार फोन जो है वो आयो हैं कि अगर बात करते हैं स्पेसिफिकेशन की तो वो टकर देते हैं जो फ्लैक्शिप फोन है अगर क्वालिटी की बात करता है तो इतनी प्रिमियम लुक्स उसके अंदर आई वी है कल मैं मार्केट में गया ये फोन देखने के लिए कुछ फोन मेरे को लेने थे मैं अभी खुद अपने लिए दूसरा फोन लेनी की जो है प्लानिंग कर रहा हूं तो ऐसे मैंने 15-20,000 की बीच में रेंज रखी है तो मैंने काफ़ी रिसर्च करी है जो आज इस वीडियो में आ पिक्सल की 4GB और 64GB का वेरेंट था मतले 4GB RAM थी और 64GB का उसके इंदर स्टोरिज था इसको 512GB तक बढ़ा सकते हैं त्री ट्रिपल रियर कैमरे मिरे को देखने को मिले और उसमें 25 मेगा पिक्सल का एक था एक 8 मेगा पिक्सल का था एक 5 मेगा पिक्सल का था 1 23 डिगरी का इ इतनी बड़िया पिच्चर क्वालिटी इसकंदर आ रही थी स्टर्निंग पिच्चर क्वालिटी थी अगर एंडर 20,000 की में बात करता हूं So one of the best camera Samsung A50 में आपको देखने को मिलेगा और साथ ही अगर मैं front camera की बात करता हूं तो उसके अंदर आपको 25 मेगा पेक्सल की selfie देखने को मिलती है तो धमाके तारी फोन मुझे लगा 4000 mAh की संदर बैटरी है और 15W का Type-C का आपको चार्जर देखने को मिलता है Exynos का 9610 का processor इसन देखने को मिलता है जोगी 2.2 GHz की frequency पे चलता है और काफी अच्छी performance आपको देदेगा कैसी भी आप game खिलेंगे PUBG बगरा तो lag नहीं करता है Android का 9 बले Android Pie का edition आपको देखने को मिल जागा इसके अंदर earpiece बगरा सब कुछ मिलते है फोन के अंदर तो brand अपने आप में काफी अच्छा है फोन definitely बहुत अच्छा है looks wise performance wise दोनों मुझे कहीं पर कमी नहीं लगी एक नमबर फोन है अगर आपका budget 20,000 रुपे का है और Samsung brand के लिए जाना चाहते है तो definitely आप इस फोन के लिए जा सकते है दोस्तों दूसरे अगर फोन की बात करते है तो वो है performance champion इस range के अंदर 20,000 से कम मे 19,999 अंदर Poco F1 और ये आपको Qualcomm Snapdragon 845 के अंदर देखने हो मिलता है जो कि 2.8 GHz की frequency पर चलता है 10 nanometer की technology वनीवी ये chip है और अच्छी बात है कि इस दर आपको liquid cooling का support देखने हो मिल जाता है जो कि बहुत ही कमाल की बात है 20,000 की range के अंदर आपको इतना अच्छा processor मिलना और सा 30 GB RAM और 64 GB वाले variant के बारे में जो कि 20,000 से नीचे आपको मिल जाता है चौसरी जीबी का बढ़ा सकते है 512 GB तक और 6.12 इंचिस की आपको full HD screen देखने को मिलने वाली है नौच थोड़ी सी बड़ी है साथ इस दर आपको IR scanner को मिलता है जो कि iPhone के अंदर iPhone 10 के अंदर सेम आपको technology देखने को मिलेगी कि IR के थुरू आपका जो है face scan करेगा और यह काफी safe है तो इसका face unlock जो है काफी safe है और इसका जो fingerprint scanner है वो भी काफी fast है तो safety, security, performance तीनों चीज़ों में जबरदस्त है बात करते है इसकी camera की तो rear में आपको दो camera देखने को मिलेगी 12 megapixel प्लस 5 megapixel और अगर selfie की बात करते है तो आपको 20 megapixel की दमदार selfie मिलने वाली है इसकी जो camera की quality है definitely बहुत अच्छी है अगर आप थोड़ा सा research करेंगी तो आपको देखने को मिलेगा कि POCO F1 का camera वाकरी में शाओमी ने बहुत ही दमदार निकाला है और selfie में और rear में दोनों की अंदर ही आपको disappoint न अंदर है तो वो भी काफी अच्छी बात है यह phone एक तरह से पूरा complete performer है थोड़ी से जहां पर आपको disappoint हो सकती हो मैं आपको बता देता हूं disappointment जहां पर हो सकती है इसी जो build quality है वो polycarbonate का भी बना हुआ है तो थोड़ा सा इतना premium look यह नहीं देता है लेकिन phone की performance definitely आपको disappoint नही model के बारे में जिसके अंदर 6.3 inches की full HD screen आपको देखने को मिल जाती है जो की 409 ppi पे चल इसके अंदर आपको crane का 970 का chip देखने को मिलेगा जो की flagship phones के अंदर जो है honor use करता है तो काफी अच्छी performance इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाली है बात करते है RAM और storage की तो इसके support के साथ आपको rear camera देखने को मिलेगे साथ 16 megapixel को front camera देखने को मिलेगा 3750 mh की battery देखने को मिलेगी साथी face unlock या fingerprint scanner दोनों का support आपको मिलने वाला है काफी premium body design इसका है दोस्तो honor के अगर मैं phones की बात करूँ तो काफी battery efficient ये phone होते है अगर इसके 3750 mh की battery आपको मिल रही है तो तो अगर आपका budget जो है 16000-17000 की बीच में तो definitely इस phone के लिए आप जा सकते हैं बहुत ही premium phone है और कई पर आप जाएंगे तो looks वगरा में भी और performance में भी आपको निराश नहीं करेगा और दोस्तों अगले अगर phone की बात करूँ तो क्या कमाल वो phone है जो market में आते ही उसने सब को उड़ा दिया धर-धर-धर-धर करके उस range के अंदर वो है Redmi का Note 7 Pro क्या कमाल का Sony का sensor ये लेके आए है 586, 48MP का इन्होंने camera launch कर दिया है इस range के अंदर वो भी real 48MP का 6.3 inches की dot notch display जो की full HD है कमाल का display कमाल की look और दोनों तरफ Gorilla Glass 5 मतले आगी भी और पीछे भी premium look इन्होंने द दिया है जबरदस्ती फोन है बात करते हैं इसके बारे में इसका प्राइस जो है 13,999 रुपे से शुरू हो जाता है अब बात करते हैं पुरी configuration की बारे में तो इसके अंतर आपको Qualcomm Snapdragon 675 का बहुत ही अच्छा processor देखने को मिलता है जिसके अंतर आपको Adreno 612 का GPU देखने को मिल देखने को मिलने वाला है सेलफी के अगर बात करते हैं तो 13MP की आपको Selfie देखने को मिल जाएगी इसके अंतर बुके एफेक्ट वगरा सब कुछ मिलेगा 4000 mAh की बैटरी इसके अंतर आपको देखने को मिलेगी साथ ही मिलेगा USB-C का सपोर्ट Fast Charging इसके आपको देखने को मि नहीं है मिल जाए तो जरूर ले लिजिएगा Flash में थोड़ा सा मिलना बहुत मुश्किल होता है तो थोड़ा सा इसके लिए प्रिपेर रहिएगा और दोस्तों अगले अगर फोन की बात करूं तो वो है 16,999 रुपे के अंदर OPPO K1 Believe me Snapdragon 660 के अंदर ये एक अच्छी buy है अग अगले डिस्प्ले देखने को मिलने वाला और काफी प्रिमिम ये लुक देखा क्योंकि इन डिस्प्ले फिंगर प्रिंट है इसके अंदर तो काफी जल्दी से मतलगी आपको एक ऐसा होता ने स्टाइलिश लुक जो होता है कि डिस्प्ले पे आपने अपना लगाया और इसके अंदर है वो साथी 25 मेडा पिक्सल की सेल्फी आपको देखने को मिलेगी तो एक तरह से कंप्लीट फोन है और अगर आप विवो का कोई फोन लेना चाते तो विवो वी 11 प्रो जो फोन आया था उसमें और ये जो उपो के वन है इसकी कॉन्फिगरेशन में कोई खास नहीं है तो अगर आपका बजट 16,000 की रेंज में तो डेफिनेटली 7,000 रुपे एक्स्ट्रा खर्च ना करके क्योंकि वो फोन जहो 23,999 रुपे आज की तारिक मिल रहा है 7,000 लेस खर्च करके आप सेम एक तरह से मान के चलिए कि आप सेम वही इंजॉय कर पाएंगे उतने यही लेवल की परफोर्मेंस आपको मिलने वाली है तो आप इस फोन के लिए भी जा सकते हैं लिस्ट में अगले अगर फोन की बात करते हैं तो वो है Nokia का 7.1 जो की आपको 19,999 रुपे के अंदर मिल जाएगा बात करते हैं इसकी configuration के बारे में तो इसके अंदर आपको Qualcomm Snapdragon 636 का processor देखने को मिलेगा जो की 4GB RAM और 64GB storage के साथ आता है Android Pie का आपको support देखने को मिलेगा जिसके अंदर आपको 5.84 इंचिस की full HD screen देखने को मिलेगी notch वाला display दोस्तो 19 to 9K expect ratio के साथ Gorilla Glass 3 का protection देखने को मिलेगा एक जो मुझे इसके अंदर थोड़ी सी कमी लगती है की 3060 mH क आपको fast charging का support मिलने वाला है जो कि 18W का आपको charger मिलने वाला है तो काफी fast आपकी charging हो जाएगी रियर में अगर बात करते तो 12 megapixel प्लस 5 megapixel का rear camera देखने को मिलेगा और front के अगर बात करते तो 8 megapixel देखने को मिलेगा तो दोस्तो Nokia का phone है Nokia का भरोसा है अगर आप Nokia brand के लिए जा लेकिन बनता था उस phone का इस range के अंदर आना क्योंकि 13,999 रुपे का होते हुए भी 14,000 रुपे का होते हुए भी वो phone बीट करता है 16,17,18,18,18,000 रुपे की configuration वाले phones को तो कमाल धमाल phone है और उसका बनता है इस range के अंदर भी आना top phone under 20,000 की range के अंदर भी आना और इसलिए मैं opinion की बात करें तो जो phone मैं लेना चाहूंगा तो मैं इस बीच में तीन phones को लेकि काफी कश्म कश्म हूँ एक तो सबसे पहले तो Samsung का A50 जो definitely बहुत ही अच्छा phone है, कमाल phone है, Redmi Note 7 Pro अगर आपको online मिल जाता है तो आप उस phone के लिए भी जा सकते हैं, otherwise A50 बहुत ही कमाल का phone है औ लेकिन Poco F1 जो है थोड़ा सा पुराना हो गया है, अब Poco F2 के आने की अब धीर धीर लीक सानी स्टार्ट होगी, कब वो आ सकता है, तो hopefully वो भी जल्दी आने वाला, लेकिन Samsung A50 और Redmi Note 7 Pro, definitely ये नेक तो नेक चल रहे हैं, अगर मिल जाता है Redmi Note 7 Pro तो 48MP camera, 14,000 रुपे की range के अ अंदर कमाल दमाल फोन है, अधरवाइस Samsung का brand, Super AMOLED डिस्पले, तीन triple rear camera, wide angle lens, अपने आप में बहुत दबरत फोन है, तो अगर आपको online ये नहीं मिलता तो offline के लिए Samsung में इस से बेटर फोन आज की तारिक मुझे नहीं लगता है, तो ये थे मेरे कुछ अपने choices, और उमीद करता हूँ, आपको वीडियो पसंदा होगा, मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी, नेक्स्ट वीडियो के अंदर